नमस्कार सर, नमस्ते जी, जी सर मैं अखिलेश बोल रहा हूं सर, अखिलेश कहां से हो, जी सर मैं यूपी से मिर्जापुर से हूं सर, मिर्जापुर से हैं, चलिए मैं भी उपी वाला हूं, जी सर, जी सर, अच्छा बताईए अखिलेश, जी सर, आपको क्या कहना है बताईए यहिऊ सरार काता लाँ और दो मैं तहे दिल से शुक्रियादा करता हूं कि हम लोगों सेफ निकाले और हम लोग जीस तरह से निकलें सर हम लोग को सबसे ज़ादा खुशी है सर उससे ज़ादा भी सर बाहर वालों को खुशी है सर वो लोग भी सर दिन रात मैनत किये हुए सर इसले में सर अपनी वेक्त करते थे तो सारी दुनिया को चिंता होती है कोईसी भी इसे घटने में तो सारा सारा इंदुस्तान आपके साथ था और आप लोगों ने लेकिन अंदर आपको दिन रात का तो पता चलता नहीं होगा जब तक वो छेद नहीं हुआ निएहीं मुझे जब वो पहली बार छेद कर रखे कर कि चीजे भेजना शुरू किया तो मुझे लगा गब हम समाल पाएंगे क्योंकि तब तक मुझे चिंता थी क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जब सुरिय का प्रकाफ नहीं मिलता है तो स्थिती बिगेड़ना शुरू हो जाती है अखिरेश निकलने के बाद परिवार से बात हुई किया जी सर फैमिली वाले से बात हुई थी सर आप मैं से कोई साथी था उसका भाई तो कह रहा था दो-तिन दिन पहले कि बस मैं तो यह निकलते उसको घर ले जाऊंगा अब मुझे या काफ करने रही दे रहा है जी सर वो तो है सर मतलब अब बाई भी है सर वहाँ पे जी सर जी सर नमस्कार सर मैं सौनुकुमार साहब बोल रहा हूं सर सुनकुमार जी बताईए कहां से हैं आप मैं सर बिहार से हूं सर कहां से बिहार से बिहार में छपराजिला से हूं सर अच्छा ये बताईए बहुत बहुत धन्यवाद सर यहां के जितने भी लोग है जितने भी यहां पे जितने भी कारेकार्टा है हमारे कंपनी से लेके जितन कि हम लोग यहां पे बहुत बहुत फिलिंग कर रहे हैं तो हमारे घर से भी इन्होंने ऐसी सुविधा की कि हम उन से बात कर सके जिसे हमरे मन हलका रहता था तर नहीं लेकिन फिर भी भाई यह बहुत चिंता का समय था आप लोग ने अच्छा आपने आपको समाला और क्योंकि कुछ बुरा हो जाता तो पताने हम तो क्या कर सकते थे याने अंदर इतनी चिंता होती थी सबको पूरे देश, में चिंता होती थी लेकिन आप लोगों ने जो हिंबद मर नाइए हैं वह आने वाले दिनों में भी देश के कई नागरिकों को यह पेरणा देगी क्विए संक कुछ मन्रण्जन के लिए कुछ हम लोग के हुचला हुचाई किए। बाकि सब लोग हम लोग एक परिवार की तरह से रहे एक जूट रहे एक साथ खाना खाये। हर सुख दूख में सर हम लोग मतलब साथ रहे सर। जब हमारे NDRF के जवाँ जब अंदर भुसे तो हमारी जान में जान आई, हमने इस्वर का धन्यवाद किया, बाकि जितने भी लोग वहाँ पे हैं, खासकर हमारे पुसकर सिंग धामी, जो हमारे इस उत्राखंड सरगार के मुख्यमंत्री हैं सर, उनका तहर दिल से हम सब धन् जबते हैं कि इस मुख्यमंत्री के घड़ी में सारे उत्राखंड के लोग सारे देश हमारे साथ खड़ाता सर, देखे आपके परिवार के तपस्या भी काम में आई हैं, परमात्मा के आशिरवाद भी काम में आये हैं, और एक सो चालिस करोर देश वाश्यों की दुआ भी क करनी है क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप पहले चाहता था क्योंकि कोई तकलिब नहों लेकिन अब मुझे डॉक्टर ने बताया कि साथ बहुत सभी 41 के 41 लोग अच्छी है कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आगे जैसा ही आपकी टीम चाहेगी वैसी सारी व्यवस्ता है हमारे मुख और इसी प्रकार एक टीम बना करके हिम्मत के साथ आगे हम बढ़ते रहें और आप भी देश के लिए एक पेरणा बनते रहें यही एक मेरी हमेशा प्रातना रहेगी और कभी मिले का मुका मिलेगा तो जुरूर याद करूँगा लेकिन मैं तो आज वैसे मुझे आज इतना अब लोग इतने दिनों के बार आ इतना समय आपका लेना नहीं चाहिए था लेकिन मैं अपने उमंग को रोक नहीं पाया इसलिए मैं सोचा भले थोड़ी रात देर हो गई है लेकिन मैं आपसे बात करूँ क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप के पहले बात करना नहीं चाहता था और मैं कल तक इंतजार नहीं कर सकता था तो मैंने सुचाए चलो रात को इबात करना हूं आपसे श्याएन वह भिर भूर दुनी गांड çok proud जाहिन वहीं ब्रेखेन वहीं सबको को बहुत बहुत सुक्ष्टमृ नाय। जाहिन शाहिन सबको बशुक्त को सुक्राम लाइन सर। बवह भषद धयां आध Beimध माता की जय कुम कुमिएं। भष्यात मटा की जय है। आपके जो नारे हैं ने देश सुनकर के आज बहुत ही प्रभावित हो जाएगा बहुत बहुत सुक्वावड़ा है थैंक यू